हाव रूफीक्स सैमसंग S10 Lite स्क्रीन नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर अब सभी का तिक राच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर अपना जो यहा पर अच्छे से जो है नहीं हो रहा है तो आपको कैसे fix करना होगा मैं आपको दोस्तों कुछ solutions बताऊंगा इसके regarding पर ठीक है आपका problem दोस्तों यहां पर solve हो सकते हैं अगर यह software के related कोई भी problem है तो जब भी दोस्तों यह चीज़ का problem आ जाते है आपकी device पर तो दोस्तों यह hardware के वज़ा से आते है या तो फिर software के वज़ा से ठीक है तो दोनों में से दोस्तों कोई भी problem आपको यहां पर हो रहा होगा अगर आपके screen वगएरा damage है तो यह दोस्तों एक hardware का issue है तो आपको simply technician के पास जाके fix करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहां पर मान लिजिए आ फिर भी आपको इस तरीके का problem आ रहा है तो आपको कुछ solution से आपे follow कर लेना है उसके बाद भी hardware का issue हो सकते हैं ठीक है तो जानने के लिए आपको वीडियो पुरा देखना है और वीडियो शुरू करने से पहले जाके channel को subscribe करते हुए bell icon को click करना है और अगर आप online पैसा कमा पाना चाहते हैं तो वीडियो description पर link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चले दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी problem आ जाते है आपका जो case है दोसको देखिए ठी सारे साथ में दोस्तों आगर आपके screen पे कुछ भी यहाँ पे screen guard वगएरा लागाया हुआ है ठीक है कुछ temper वगएरा है तो उनको आप remove करके देखिए ठीक है back cover screen guard stickers तो उन सब को आप remove करके देखिए अपने screen से और screen को थोड़ा साफ करके देखिए क्योंकि दोस्तों अगर आपका problem solve हुआ है या नहीं हुआ है कई बार दोस्तों कई case में यही reasons रहते है basic reasons और basic solutions ठीक है काम हो जाते तो आप भी यह सबसे पहले करके देखे solve हो जाते problem ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जाए सेटिंग पर अपना storage चेक करें ठीक है अगर आपका storage द 30% आप free up करें storage clean up करने के बाद दोस्तों applications चेक किजिए अगर कोई भी बैट application से जैसे की third party application यहाँ पे कोई भी unknown website से इंस्टॉल किया हुआ application तो उनको भी आप delete करें अगर बहुत सारे application से तो उनको भी आप delete करें अगर unused है तो थोड़ा सा mobile को free up करके देखिए ठीक है कई वर दोस्तों क्या होते मोबाइल लेक करते है फूल हो जाने के बाद तो हमें लगते यहाँ पर डिस्प्रेय आडिफिर टाच का issue है ठीक है लेकिन इसा नहीं होते वह लेगिंग का issue होते और हेंग होने के वज़े से इसा problem होते तो आप एक बार जरूर यह try करके देखिए अगर इससे काम बन जाता ही तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तो problem आ रहा है तो आप touch check करके देखिए ठीक है अपने mobile पर touch check करके देखिए उस पर information के अंदर पर तो बिल्ट नंबर पर आपको साथ बार क्लिक करना है उसके बार mobile पेटर्न आपको भर देना है और यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहा पर है हमें वह search करना है तो last पर आपको मिल जाएगा तो उसमें जाए इनेबल होना चाहिए आपका developer option तो यहापर ह हमें search करना है pointer location तो चलिए थुरा सा नीचे जाके search करते हैं pointer location ओके तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पे आप slide करके देखें ठीक है इस तरह के से आपको draw करके देखना है screen पे अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से हो ठीक है यह running पे नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच में ठीक है problem करते तो touch जो है इस तरह के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करने सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पतर लग जाएगा कि इस area में आपका screen पे touch problem है ठीक है यह touch issue है या फिर क्या problem है आपको यहीं से प touch को change भी कर सकते या फिर display चेक करवा सकते किसी भी technician के पास जाके ठीक है तो इस तरह के से भी दोस्तों कई बार हम चेक कर सकते हैं सारी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है software update करना है software update करने से दोस्तों आपके mobile पे काफी जारा improvement हो जाते जैसे कि यहाँ पर लिखा तो future improvement to perform ठीक है तो आपके device में और भी ज्यादा यहाँ पर परफुमेंस अच्छा होने के लिए आपको software update दिया जाते तो software को update करें और उसके बाद चेक करके देखें दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी यहाँ पे solved हो जाएगा ठीक है तो इस तर करना है रिसेट पर क्लिक करना है और factory data reset पर क्लिक करते हुए आपको reset पे डबाके mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service industry पास जाके fix कर सकते वाइरिंग का issue हो सकते मा रबोट problem हो सकते display खराब हो गया होगा तो इस तरह के से दोस्तों display screen touch problem हमें fix करना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching